नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का स्वागत है आज के इस करंट चाचा के एपिसोड में। माफ कीजिएगा, थोड़ा टेक्निकल इशू के कारण शायद ये आपको उस समय लाइव नहीं दिख पाया। और फिलहाल आपको ये भी बता दें कि ये फिलहाल एक ही चैनल पर अभी आपको लाइव दिखेगा, दूसरे चैनल पर ये शायद इसकी वीडियो डल जाएगी, पर अभी आपको ये लाइव एक चैनल पर दिखेगा। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस सेशन में। उम्मीद है आप बेहतर हैं, खुश हैं, प्रसन्न हैं, स्वस्थ हैं और अपनी सेहत का पूरा ध्यान रख रहे हैं। जल्दी से बता दीजिए अगर आप लोग तक आवाज पहुंच रही है कि हाँ आप सुन पा रहे हैं। Can you hear me out everyone? चलिए, बहुत बढ़िया, आइए सभी का स्वागत है और आइए देखते हैं कि क्या हो सकता है। We have a very positive thing for the beginning. कहा जाता है कि ज्ञानम भारः क्रियाम बिना, ज्ञान बोझ लगने लगेगा अगर आप उसको अप्लाई नहीं करेंगे तो, क्रिया नहीं करेंगे तो बोझ लगेगा ज्ञान। तो ऐसे ज्ञान का फायदा नहीं होगा जो बोझ बन जाए। तो कोशिश करिएगा कि आप ज्ञान बटोरें और उसको अप्लाई करना चालू कर दें। चलिए आइए कुछ समझते हैं और चीजों को। आपको हम बता दें एक बेहतरीन ऑफर, बेहतरीन कोर्स हमारे पास आ रहा है। बारह महीने का पूरा हमारा एक कोर्स होता है जिसको आप ले सकते हैं। मंजिल बैच हमारा जो अगस्त आठ से चालू होने वाला है, मतलब कल से। तो आप सीएमसी कोड लगाकर फायदा ले सकते हैं और आपके पास सारी चीजें मिलेंगी। आपको सारे बैचेस, सारे वीडियो, सारे डॉक्यूमेंट सब आपको मिलते हैं टेस्ट सीरीज के साथ। तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। टू नाइन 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 में आपको ये मिलेगा बारह महीने का कोर्स। ज्योग्राफी ऑप्शनल अगर आपका है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं जियो म्यूजिंग के कोर्स में। और बाकी भी ऑप्शन मेरे पास चल रहे हैं, एंथ्रो देख सकते हैं, पीएसआईआर देख सकते हैं, आप सोशियोलॉजी देख सकते हैं, सब चल रहे हैं। तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ। अगर आपको लगता है कि ज्योग्राफी आपका ऑप्शन है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, जय हिंद। प्री स्पेशल क्लासेस का ये ऑफर ये दो दिन हम लोग कर रहे थे और एक आपके लिए बेहतरीन सूचना है, एक चैंपियनशिप होने वाली है। इस चैंपियनशिप को अगर आप दे सके तो अच्छा रहेगा। इस चैंपियनशिप में आपको नाइन्टी परसेंट तक स्कॉलरशिप मिल सकता है, जो बैच उसमें आप उसको अप्लाई कर सकते हैं। ये ग्यारह अगस्त को होगी, दो शिफ्ट में ग्यारह बजे और पांच बजे आप दोनों से जुड़ सकते हैं। ऑनलाइन मोड में होगा टेस्ट, तो जरूर दे दीजिएगा इसको, प्रैक्टिस होता रहेगा आपका। चलिए चालू करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहली बात, Bangladesh parliament dissolved, Yunus proposed as interim leader. तो अब ये धीरे धीरे डेवलपमेंटल चीजें आपकी दिखती हैं और इंडिया नेबरहुड की हम बात करते हैं, फ्रंट पेज पे ही है, तो कहीं ना कहीं भारत, भारत की एजेंसीज भी कहीं ना कहीं अभी सतर्क लेवल पर चल रही हैं। बांग्लादेश में जो हुआ है और वहां के प्रेसिडेंट ने अभी संसद को वहां के भंग कर दिया है और इंटरिम गवर्नमेंट बनाने की बात चल रही है। इंटरिम गवर्नमेंट को कहा जा रहा है मोहम्मद यूनुस लीड करेंगे। अब क्या होगा, कैसे होगा, ये देखना बाकी है, पर फिलहाल आपको बता दें मोहम्मद यूनुस के बारे में कुछ हम आपको बताना चाहेंगे। मोहम्मद यूनुस जाने जाते हैं ग्रामीण बैंक के लिए। ग्रामीण बैंक एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन रहा बांग्लादेश में, जो गरीबों को अपनी गरीबी से उठा देता है। ग्रामीण बैंक का कहना है या मानना है कि उसने लगभग मिलियंस, लाखों लोगों को पॉवर्टी से बाहर निकाला है और उसने कोलैटरल फ्री लोन्स दिए हैं लगभग चौंतीस बिलियन डॉलर के आसपास। चौंतीस बिलियन डॉलर के आसपास उसने कोलैटरल फ्री लोन दिए हैं। And this is distributed among ten million people since its inception.
ये Bangladeshi based national daily report बताता है। रिकवरी रेट भी इसका अच्छा है, 97% का रिकवरी रेट है, तो जो लोन दिया जा रहा है वो वापस भी ले लिया जा रहा है। इसने बहुत लोगों को वहां पे क्षमता दी। और आप अगर इसको भारत के दौर में देखने की कोशिश करेंगे तो भारत में भी जब हमने वल्नरेबल सेक्शंस को लोन देने की बात चालू की थी तो शायद हम इसी से इंस्पायर्ड थे। 2006 में यूनेस्को और ग्रामीण बैंक को jointly Nobel prize in peace दिया गया था for their efforts to create economic and social development. तो आर्थिक व्यवस्था और सामाजिक डेवलपमेंट के लिए, विकास के लिए उनको ये प्राइज मिला था 2006 में। ये वही मोहम्मद यूनुस हैं जिनको नोबेल प्राइज मिला और जिनको अब वहां के छात्र जो संघ है, जो, जो स्टूडेंट्स का यूनियन है, वो चाहता है कि वो इंटरिम गवर्नमेंट को लीड करे। और इन्होंने आते ही बात भी मान ली और कोटा वाली जो बात चल रही थी उसको मान भी लिया है। आगे देखते हैं क्या होता है, इलेक्शंस कब तक होते हैं। कहा जा रहा है कि लगभग अगले 4 से 6 महीने के भीतर इलेक्शंस भी कराए जा सकते हैं और तब तक यूनुस वहां पे सरकार को एडवाइस करते रहेंगे या इंटरिम गवर्नमेंट को खुद लीड करते रहेंगे। अभी इसके ऊपर अभी पर्दा है कि कौन क्या लीड करेगा, पर हाँ ये आगे आ चुके हैं। So he is Mohammad Yunus, he has won already the Nobel Prize in Peace. तो इतनी सी बस यहाँ आपको बात करनी थी। और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज आती है हमारे पास, माइक्रो फाइनेंस। मतलब हम इससे जो चीज सीखते हैं वो सीखते हैं माइक्रो फाइनेंस का। और माइक्रो फाइनेंस भारत के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पर आप छोटे-छोटे लोन्स देते हैं, कोलैटरल फ्री लोन्स देते हैं, ताकि लोग कुछ एंटरप्रेन्योरशिप अपना दिखा सके, बिजनेस चालू कर सकते और आगे बढ़ सके। तो अगर मैं माइक्रो फाइनेंस पे ध्यान देता हूं तो ऐसे जो बैंक्स है वो सामने आते हैं और किसी एक जगह पर, किसी रिमोट लोकेशन पर कुछ लोन देते हैं, कोलैटरल फ्री देते हैं, ताकि वहां पर बिजनेस डेवलप हो सके। तो सक्षम बनाने की बात की जा रही है और माइक्रो फाइनेंस उसमें बहुत आगे है। एक कमिटी भी इसके साथ जुड़ी रही है जिसका नाम हम लिख देते हैं अभी, बाद में भविष्य में कभी अच्छे से बताएंगे। मालेगाम कमिटी भी यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट कमिटी है जो जुड़ी रही है, मालेगाम कमिटी, और ये माइक्रो फाइनेंस से रिलेटेड है मालेगाम कमिटी, जिसने बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस दिए थे, रिकमेंडेशंस दिए थे और माइक्रो फाइनेंस को बढ़ाने के लिए भारत में एक पूरी भूमिका निभाई थी। तो माइक्रो फाइनेंस भारत में भी बहुत अच्छे से चल रहा है। लगभग हर बैंक अपना कुछ ना कुछ कोलैटरल फ्री लोन देने के लिए कोशिश करता है, हालांकि उसका अमाउंट बहुत नहीं होता है, पर देने की कोशिश करता है। So that was about this Grameen bank का रिश्ता हमारे भारत से। अगला देखते हैं, Google a monopolist rules American जज इन की एंटी ट्रस्ट केस। देखिए अब ये गूगल का यूएस का कोई जजमेंट है, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, पर फिर भी मुझे पता होना चाहिए कि इंडस्ट्री में मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसी अगर आती है तो उसको भारत में कैसे रोका जाता है और क्या माहौल बन सकता है। फ्रंट पेज पे ये बात की गई है, एक यूके सॉरी यूएस के जज है जिनका नाम आपको बताएं अमित मेहता है।
ये वहां डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज हैं अमित मेहता, इन्होंने बोला कि गूगल, गूगल एक मोनोपोली सिचुएशन रखता है, एक मोनोपोली सिचुएशन रखता है, मतलब अपना ही बस दबदबा रखता है, अब उसके सामने कोई है ही नहीं, कोई उसका कंपटीशन नहीं है। अब कोई कंपटीशन है ही नहीं तो वो जो चाहे वो करता है। गूगल सर्च इंजन के मामले में आज सबसे बड़ा एक लीडर है और ये किसी को मौका दे ही नहीं रहा और ये मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसी करता है। तो जब गूगल एड लगता है तो ये अपने हिसाब से एग्जॉर्बिटेंट प्राइस, बहुत ज्यादा प्राइस चार्ज करता है। तो इसके ऊपर इन्होंने बोला कि ये तो गलत कर रहा है। अब क्या भारत में भी ऐसी कुछ पॉलिसीज हैं जिससे कि हम कंपटीशन को बढ़ावा दें, मोनोपोली को रोक सकें? आइए समझने की कोशिश करते हैं। पहले हम आपको बता दें इसके बारे में, समझिएगा। अगर हम यूएस के कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं तो हमें दो लॉ याद आता है। पहला the Sherman act है, जो कि एंटी ट्रस्ट एक्ट है यूएसए का। तो शेरमन एक्ट या एंटी ट्रस्ट एक्ट आप उसको बोल सकते हैं, जो यूएस में 1890 में पास होता है। ये क्यों पास होता है? ताकि मोनोपोलीज ना बन सकें। जैसे कई बार लोग अपने कॉन्ट्रैक्ट्स को यूज करके कॉन्स्पिरेसी क्रिएट करते हैं, बिजनेस प्रैक्टिस ऐसा ले आते हैं जिससे कि एक दूसरे से बातचीत करके वो काम कर रहे होते हैं। ऐसी चीजों में आपको पता होना चाहिए कि यूएस में मनाही है, लॉ है उसके ऊपर, मतलब आपको कंपटीशन रखना होगा इकोनॉमी में। भाई किसी भी इकोनॉमी में जब तक इंडस्ट्रीज बहुत सारी डाइवर्स नहीं होंगी तब तक उस इन, उस, उस इकोनॉमी में बहुत ज्यादा आपको चॉइसेस नहीं मिलेंगे और लोग अपनी मोनोपोली कर सकते हैं, अपने हिसाब से पैसा ले सकते हैं। पर अगर मेरे पास चॉइसेस है, if I have got ranges, varied things, बहुत ज्यादा मेरे पास, अ, ऑप्शंस अवेलेबल हैं, तो मैं जरूर उनमें से चुनना चाहूंगा और मैं किसी एक को मोनोपोली नहीं बनने दूंगा। तो अगर टर्म लिखकर आता है कि बताइए शेरमन एक्ट क्या है, तो याद रखिएगा ये यूएस का एंटी ट्रस्ट एक्ट है, यूएस का एंटी ट्रस्ट एक्ट है। क्या है ये? शेरमन एक्ट। ये कहां का है? यूएस का। ये नाम आने की संभावना है, इसलिए याद रखिएगा। अब वर्ल्ड कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि क्या पूरी दुनिया में भी कुछ ऐसा है जो कि मोनोपोलीज बनने से रोकता है। हमने पढ़ने की कोशिश की, हमें पता चला ओईसीडी का कंपटीशन कमिटी भी एक है, ओईसीडी का कंपटीशन कमिटी भी एक है। अब इसको सुनिए, बहुत रटने की जरूरत नहीं। ओईसीडी क्या है? जो रईस देश है, organisation for economic cooperation and development, ये रईस देश जो है, जो बड़े देश हैं, ये इसका मेंबरशिप रखते हैं, ये इसके मेंबर हैं ओईसीडी के। और ओईसीडी ने एक कमिटी बना रखी है जो कि कोशिश करता है कि मोनोपोलीज ना बने। तो ओईसीडी एड्रेस करता है एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस को, मतलब ऐसी प्रैक्टिसेस को जिससे कि मोनोपोली बन सकती है, कंपटीशन खत्म हो सकता है, ऐसी चीजों के खिलाफ ये कमिटी वर्क कर रही है और बहुत सारी इनिशिएटिव्स लेकर आती है ताकि ऐसा कोई भी कंपटीशन खत्म ना हो वर्ल्ड में।
एक हमारे पास और बॉडी है जिसका नाम है United Nation Conference on Trade and Development, UNCTAD इसको बोलते हैं, यूनेक्टैड इसको बोलते हैं। यूनेक्टैड क्या करता है देखिएगा, ये प्रमोट करता है इंटरनेशनल ट्रेड एंड डेवलपमेंट को, ये इंटरनेशनल ट्रेड एंड डेवलपमेंट को प्रमोट करता है और साथ ही में गाइडेंस देता है कि कंपटीशन पॉलिसी बनी रहे। कंपटीशन के बिना ये कहीं ना कहीं महसूस करेगा कि लोग गलत कर रहे हैं और ये कंपटीशन गाइडलाइन देता रहता है, देशों को अपना एडवाइस देता रहता है। इसीलिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। तो अगर क्वेश्चन कभी आता है तो मेंस के तौर पर आएगा। कैसे आएगा सुनिएगा क्वेश्चन। क्वेश्चन आप लोग के सामने मेंस में कैसे आ सकता है? क्वेश्चन आ सकता है, what are various laws that promote competition, competition in India and world? ठीक है, अगर ये क्वेश्चन कभी आया, मान लीजिए 150 वर्ड्स में ही आया, तो मुझे अब दो तीन चीजें तो पता चल गई। वर्ल्ड में मैं यूएस का भी लिख सकता हूं, मैं ओईसीडी कमेटी के बारे में लिख सकता हूं, मैं यूनेक्टैड के बारे में लिख सकता हूं, इतना तो मुझे पता चल चुका है। यूएस का शेरमैन एक्ट है, यूएस का शेरमैन एक्ट है। अब आइए आगे चलते हैं, ये चीज तो मुझे पता चल गई। भारत में क्या हो रहा है हम आपको ये दिखा दें। इंडियन कॉन्टेक्स्ट भी मेरे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, भारत का कॉन्टेक्स्ट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, सुनिएगा सब लोग गौर से। भारत के कॉन्टेक्स्ट में क्या हो रहा है, कंपटीशन एक्ट जो 2002 का है, आपका 2002 में कंपटीशन एक्ट आता है, जो कि साफ तरीके से बोलता है कि आपको एंटी ट्रस्ट इश्यूज को एड्रेस करना है, एंटी ट्रस्ट इश्यूज को एड्रेस करना है। इसका मतलब है कंपटीशन बनाए रखना है, सिर्फ एक ही मोनोपोली ना बने, सस्टेन रहे कंपटीशन और एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस को बंद किया जा सके। जैसे मान लीजिए आज दो बड़ी तेल कंपनियां हैं, दोनों अपने हिसाब से बातचीत करें और दोनों अपने हिसाब से चलकर एक एक ही चीज बना लें, एक ही यूनिट बना लें, तो आपका तो नुकसान हो जाएगा, वो दोनों एक जैसा रूल करेंगी। भाई एक ने दूसरे को फोन किया कि भाई इससे कम मत बेचना, उसने बोला ठीक है मैं इससे कम नहीं बेचूंगा, तो कहीं ना कहीं मोनोपोली बन गई। अब आपके पास अगर 10 प्लेयर्स हैं तो आप सबको कॉल तो नहीं कर पाएंगे, दो लोगों ने रेट बढ़ाया, तीसरे ने कम कर दिया, फायदा उठा लिया लोग। तो कंपटीशन बने रहना चाहिए, इंटरेस्ट ऑफ कंज्यूमर्स बचे रहना चाहिए, एंटी कॉम्पिटिटिव अग्रीमेंट्स नहीं होने चाहिए, डोमिनेंट पोजीशन का अब्यूज नहीं होना चाहिए, और कहीं ना कहीं जो आप मर्जर और एक्विजिशन करेंगे वो ऐसा ना हो कि मेरी इकोनॉमी में बस आप ही सर्वे सर्वा बन जाओ, मैं ऐसा मर्जर नहीं होने दूंगा, मतलब विलय नहीं होने दूंगा। दो कंपनी मिलना चाहती है ताकि कि वो बड़ी हो सके, तो उसके कारण वो एक ही रेट लगा देगी, हमारे कंज्यूमर्स के पास चॉइसेस कम हो जाएंगे, मैं वैसा अलाउ नहीं कर सकता हूं। तो मेरे पास, भारत के पास ऑलरेडी कंपटीशन एक्ट है 2002 का।
अमेंडमेंट भी हुआ। कंपटीशन अमेंडमेंट होता है आपका 2022 में, जिस अमेंडमेंट के हिसाब से हम आपको बता दें और भी चैलेंजिंग चीजों को बना दिया गया है। मतलब अब कोई भी मर्जर एक्विजिशन आसानी से नहीं कर सकता है। Enhance the effectiveness of competition law, enforcement बहुत अच्छे से होगा। इसके लिए हमने already competition commission of India बना रखा है, सीसीआई, जो कि 2002 के एक्ट से ही बना हुआ है। यही रिस्पॉन्सिबल है इस एक्ट को लागू करने के लिए, यही रिस्पॉन्सिबल है चेक करने के लिए कि कहीं एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस ना हो। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है सर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। भारत में ऑलरेडी ये चल रहा है। इसमें चेयरपर्सन एक होता है, कुछ मेंबर्स होते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, ये इन्वेस्टिगेट करता है, कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस के खिलाफ एक्शन लेता है और लोगों को एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट करने से रोकता है। तो आप ऐसा समझिए कि दो बड़ी कंपनी, मान लीजिए आज अंबानी साहब और अदानी साहब चाहें कि हम सारे बिजनेस को मिला के एक कर लें, तो दोनों एक बन जाएंगे, पैसा तो कमाएंगे फिर भी। अब पैसा तो कमा रहे हैं, पर आपके कंज्यूमर्स के पास चॉइस एक ही बचा है, ए ए। पहले क्या था, ए और ए, अब क्या ए ए चॉइस है। तो आपको प्लेयर्स चाहिए आपकी इकोनॉमी में ताकि आप अपनी इकोनॉमी को बढ़िया से डाइवर्सिफाइड रख सके, मोनोपोली ना हो, कंपटीशन बना रहे और लोगों को फायदा मिलता रहे। ये पॉइंट है आपका एंटी ट्रस्ट एक्ट का या फिर एंटी कॉम्पिटिटिव या जो एंटी मोनोपोलिस्टिक टेंडेंसीज का खिलाफ है, किसके, एंटी कॉम्पिटिटिव प्रैक्टिसेस के खिलाफ है ये। सुनिएगा, और कुछ जजमेंट्स हम आपको सुनाना चाहेंगे, कुछ जजमेंट्स हम आपको देना चाहेंगे। जजमेंट पहले सुन लीजिए। Competition Commission of India versus Steel Authority of India Limited 2010 का एक केस है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि देखो ऐसा है, सीसीआई का जो ऑर्डर है to investigate SAIL, Steel Authority of India Limited, for anti competitive practices in supplying rails to Indian Railways, SAIL was not exempt from the Competition Act. साफ किया था कि इस एक्ट से कोई भी नहीं बचा हुआ है। यहां तक कि अगर आप पीएसयू हो तो भी आपको अपने डोमिनेंट पोजीशन को बनाने के लिए अगर आप कुछ एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट कर रहे हो, अलाउड नहीं होगा। It was not appealable at at the initial stage. तो आप सीसीआई को पहले करने दें जो भी उनको इंक्वायरी करनी है। Competition Commission of India versus Google 2021 का केस था। सीसीआई ने अपील किया against Karnataka High Court's order investigating alleged anti competitive practices by Google in India smart TV and Android app store markets. High Court ने क्वैश कर दिया था सीसीआई का order due to lack of jurisdiction and the absence of Google's opportunity to present its case. Supreme Court ने स्टेट किया था सीसीआई का investigation and issued notices to all parties. मतलब ये केस ऐसा था जिसमें कि कहीं ना कहीं गूगल के ऊपर एंटी कॉम्पिटिटिव होने का चार्ज लगाया जा रहा था, पर हाई कोर्ट ने फिलहाल उसको स्क्वैश कर दिया था, ये बोलते हुए कि आपने उसको मौका ही नहीं दिया और आपका जुरिस्डिक्शन ये नहीं है कि आप जाकर बाहर की किसी कंपनी से ऐसा पैसा की बात करो या ऐसा कंपटीशन का आप रूल अपना लगाओ।
तो कहीं ना कहीं मतलब हमारा जुडिशरी साथ तो देता है, और जुडिशरी ने साफ कर रखा है कि मेरा कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया एक बहुत पावरफुल एंटिटी है और ये भारत में इकोनॉमी में कहीं पे भी अगर एंटी कॉम्पिटिटिव डील्स होंगे या फिर एंटी ट्रस्ट डील्स होंगी जो मेरे भारत के रेसिडेंट्स का, सिटीजन्स का कहीं से भी इंटरेस्ट खराब करेंगी, तो हम आपके खिलाफ निर्णय देंगे और आपको मोनोपोली बनाकर नहीं रखनी है, please don't make it. That was the call here. और एक बेहतरीन जजमेंट दोनों जगह हम देख सकते थे। चलिए, I think ये क्लियर है आप लोग को। तो याद रखिए, अगर कभी आए तो जजमेंट मुझे देना हो तो हम सेल का दिखा सकते हैं। सेल में बोला गया था कि पीएसयू भी मेरे कंपटीशन के दायरे में है। आगे बढ़ते आइए अगले टॉपिक की तरफ। अर्थक्वेक 2500 साल पहले जो आया था उसने गंगा नदी का कोर्स बदल दिया। तो मेरे पास जियोफिजिकल फिनोमेना है समझने को, और मेरे पास ये पेज 20 पे न्यूज आई थी। ये हालांकि वो बहुत ब्रॉड न्यूज है, पर हम इसको ज्योग्राफी के एंगल से समझने की कोशिश करते हैं कि क्या वाकई में नदियां दूसरी नदियों को कैप्चर कर सकती हैं। सही बात है, कर सकती। हम आपको कुछ चीजें दिखाना चाहेंगे, आराम से सुनिएगा। आइए देखते हैं। आपको बता दें, shifting of river courses and river capturing in the Himalayas. कहा जाता है हिमालय की नदियों में इतना पावर, इतना वेग है, इतना पोटेंशियल एनर्जी है कि जब वो बहती है तो वो किसी को भी शिफ्ट करके काट सकती है या अपना चैनल बना सकती है, क्योंकि उसके पास पावर है हेडवर्ड इरोजन का। हेडवर्ड इरोजन का मतलब है कि अगर नदी ऐसे बह रही है तो वो यहां पर कटान करती हुई चली जाएगी आगे। Level topography and the gentle slope in the plains, ये भी कई बार कठिनाई बनता है। मान लीजिए मेरा अगर जेंटल स्लोप बना हुआ है तो जहां तक है नदी आपकी कभी सीधी नहीं चल पाती, वो मियांडर करती है, और चूंकि मियांडर करती है तो एक समय ऐसा आता है कि यही मियांडरिंग का एक लूप जो बनता है वो अलग हो जाता है। अभी हम इसके ऊपर चर्चा करते हैं। और तीसरा, कुछ अर्थ मूवमेंट्स होते हैं जिसके कारण आपके नदी का कोर्स शिफ्ट हो जाता है। इसको समझने के लिए आइए हम आपको ले चलते हैं अपनी कुछ चीजों में, पर उससे पहले कुछ चीजें और दिखा दें आपको। रिवर गंगा ने अपना कोर्स शिफ्ट किया है, ये अपना कोर्स ईस्ट की तरफ शिफ्ट कर चुकी है। प्रीवियसली देखा जाए तो ये हुगली में गिरती थी, पर अब आगे बढ़ चुकी है। आइए देखते हैं कि क्या माजरा चल रहा है, आइए देखते हैं। So why the rivers are changing their course, इसके एग्जाम्पल में गंगा को लिया जा रहा है, पर हम आपको पहले बता दें, सबसे पहले it is more found और very frequent for the Himalayan rivers, for the Himalayan rivers. और इसका रीजन आपको पता है, इसका रीजन जो है वो है the speed, the volume and the headward erosion, and the headward erosion जो कटान बना सकती है, जो नदियां काट सकती हैं, हेडवर्ड इरोजन कर सकती हैं, वो काट कर आगे निकलेंगी, वो काट कर आगे निकलेंगी, हेडवर्ड इरोजन। अब हेडवर्ड इरोजन क्या हो रहा है कि नदी चली ऐसे, अब इसने क्या देखा कि भाई हो सकता है आसपास बीच में एक क्या हो सकता है माउंटेन हो, इसको बोलते हैं वाटर डिवाइड, इसको बोलते हैं वाटर डिवाइड। ये एक डिवाइड है, एक स्ट्रीम यहां बह रही है और एक स्ट्रीम यहां बह रही है। हो सकता है किसी ना किसी साल में इतना ज्यादा वेग आ जाए किसी एक स्ट्रीम में कि ये स्ट्रीम क्या करेगी, यहां से बहते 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 आपका इसको काटने लगेगी और काट के हो सकता है इसको पकड़कर कैप्चर कर लेगी। This event is called as river capture event. इसी को हम रिवर कैप्चर बोलते हैं, जो कि आपका इरोजन के कारण होती है, रिवर कैप्चर हो गई। अच्छा, दूसरा कारण क्या है रिवर का चेंज करने का कोर्स? आपके पास मियांडर्स अगर बनते हैं तो रिवर्स का कोर्स चेंज बहुत जल्दी हो सकता है। मियांडर क्या होता है? एक वेवी लाइक स्ट्रक्चर बनता है, ऐसा स्ट्रक्चर बनता है। ये क्यों बनता है? Meander is equal to an equation of erosion and deposition. आप यहां पर जब देख रहे थे तो आप देख रहे थे इरोजन प्रबल है, बहुत पावरफुल है, इरोजन इज वेरी पावरफुल, वहां पर इरोजन पावरफुल था। पर जैसे ही आप आगे बढ़ के प्लेन एरिया में देखेंगे तो आप देखेंगे कि दोनों जगहों पे, दोनों जगहों पे आपको इरोजन और डिपोजिशन होता हुआ दिखता है। मतलब एक जगह इरोजन हो रहा होगा, एक जगह डिपोजिशन हो रहा होगा। जब ये गेम बनने लगता है तो समझिएगा मियांडर बनते हैं। और किसी साल मान लीजिए गलती से बाढ़ आती है, अगर बाढ़ आती है और मान लीजिए कि बाढ़ बहते बहते क्या की यहाँ पानी इतना तेजी से आया कि यहां जाकर इससे जुड़ गया। अब यहाँ कहानी क्या हो जाएगी, रिवर का कोर्स चेंज हो गया। रीजन क्या था, फ्लड था, फ्लड रीजन था, और फ्लड रीजन के कारण क्या हो गया, अब ये नदी ऐसे बहेगी, देखिए ऐसे बहेगी, नदी ऐसे बहेगी। अब अब यहां पे जो बच गया है पीछे वो ये है, जिसको आप किस नाम से जानते हैं, ऑक्सबो लेक के नाम से आप जानते हैं इसको। This is called as oxbow lake. ये वो है जिसने, जिसके साथ धोखा हुआ है, इसके साथ धोखा हुआ है। और धोखा क्यों हुआ है कि नदी बोल रही थी कि मैं तेरे साथ ही हमेशा रहने वाली हूं, पर मैं अलग हो गई क्योंकि फ्लड आ गया, मेरी क्या, मेरी भी मजबूरी समझो, फ्लड आ गया, मैं क्या करूं, और ये ऑक्सबो लेक अलग हो गई। बिहार का कांवड़ ताल कहा जाता है, आपका कांवड़ ताल जो बना है, गंडक नदी है, कांवड़ ताल जो बना है, कांवड़ लेक जो बना है, वो ऑक्सबो लेक है बिहार का, बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, और क्यों रिवर कोर्स चेंज हो सकती है? तो कहा जाता है कुछ अर्थक्वेक आया हो, कोई वोल्केनिक इरप्शन हुआ हो, रास्ता रोक दिया हो, सारे कारण हो सकते हैं। अब अर्थक्वेक में क्या हो रहा है कि मान लीजिए मेरी एक जमीन है जिसके ऊपर नदी ऐसे बहती थी, अब अर्थक्वेक आया तो यहां पर चीजें बदलेंगी, हो सकता है एक फॉल्ट लाइन ऐसे बनी होगी और सारा कुछ बदला, यहाँ पर फॉल्ट लाइन जैसे ही बना यहाँ पे कुछ चीजें बदली होंगी, जमीन खिसकी होगी, और हो सकता है अब जो नदी आपकी थी वो ऐसे ना बहकर ऐसे बहने लगे, इधर बहने लगे, ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो हम गंगा नदी की जब बात करते हैं तो गंगा नदी में दो चीजें बदली हुई दिखती हैं। पहला चीज, गंगा नदी साउथ की तरफ शिफ्ट होती जा रही है। अगर हम यहाँ पे गंगा नदी का एग्जाम्पल लिखे कहीं पर तो आप समझ जाइएगा कि गंगा नदी में भी कोर्स शिफ्ट हुआ है। ये आपका साउथ की तरफ शिफ्ट हो रही है मिडल प्लेन एरिया में, मिडल प्लेन एरियाज में, और जहां पर ये डेल्टा बनाती है पहले इसमें हुगली में सबसे ज्यादा, हुगली में प्राइमरी चैनल था, हुगली में प्राइमरी चैनल था इसका, पर अब देखा जाता है कि इसका प्राइमरी चैनल हुगली में नहीं है, अब ये आगे निकल जा रही है। आगे कहां निकल जा रही है? जाकर जुड़ जा रही है आपकी ब्रह्मपुत्रा के साथ। तो ये आगे निकल कर जा रही है बांग्लादेश में। अब इसका प्राइमरी चैनल बदल गया। रीजन क्या दिया जा रहा है? अर्थ को एक रीजन दिया जा रहा है जो ढाई हजार साल पहले आया था और यहां पर प्राइमरी चैनल शिफ्ट हो गया है। ये कहानी क्या सबको समझ में आती है कहानी? I hope it is fine with everyone, I hope it is fine with everyone. चलेगा चलेगा, चलिए बहुत बढ़िया, इसको बना लीजिएगा। ये क्वेश्चन आपके सामने मेंस में भी आएगा। और नदी भी है, जैसे आपने सुना होगा कोसी नदी। कोसी नदी शिफ्ट के लिए ही जानी जाती है, सौरो ऑफ बिहार। यमुना नदी भी शिफ्ट कर चुकी है अपना कोर्स को। सरस्वती नदी तो इतना शिफ्ट की थी कि गायब ही हो गई। इंदस नदी भी शिफ्ट कर चुकी है, और इंदस आपको बता दें हमारे राजस्थान से निकलती थी और अब चली गई है पाकिस्तान की तरफ। पर यह बता, प्राइमरी चैनल का मतलब होता है जहां सबसे ज्यादा वेग आए, जहां सबसे ज्यादा वॉल्यूम आए। पहले हुगली में आता था, अब इधर आता है, बांग्लादेश की तरफ चला गया है। चलेगा, चलिए आगे बढ़ते हैं। इस टॉपिक को अगर आप समझ चुके हैं तो इसको याद रखिएगा। This question can come any time any day, very important for us. अब यही फर्क है पेनिनसुलर रिवर और हिमालयन रिवर में। सुनिएगा, एक क्वेश्चन ये भी तो मेंस का बनता है ना, what is the difference between peninsular river versus the Himalayan river. और आधी से ज्यादा लोग जब इसको पढ़ाते हैं तो इस चीज को पढ़ाते ही नहीं। पढ़ाएंगे भी क्यों? रटे रटाए पॉइंट्स लिखे हुए हैं, वही बता दो बस। अरे भैया सबसे इंपॉर्टेंट तो यही पॉइंट अब आजकल हो रहा है कि आपका रिवर कैप्चर का इवेंट हिमालयन सिस्टम में ज्यादा है as compare to peninsular. Reason क्या है? पेनिनसुलर रिवर में जहां बह रही है वहां चट्टान बड़ी मजबूत है। दूसरा, पेनिनसुलर रिवर का इतना वेग नहीं होता, इतना पावर नहीं होता कि वो चट्टानों को अब काट पाए। काटती थी किसी जमाने में, किसी जमाने में काटती थी, आज नहीं काटती है। तो याद रखिएगा पेनिनसुलर वर्सेस हिमालयन रिवर का यही बहुत इंपॉर्टेंस है, जो आपको डिफरेंस में लिखने अगर आए तो आप ये भी लिखिएगा कि ये रिवर कैप्चर करते हैं, यहाँ पर, यहाँ कोर्स शिफ्ट होते हैं। अब गोदावरी जहां बह रही है फिलहाल वहीं बहेगी, वो चेंज नहीं होगी जब तक कि कोई ऐसा अलग सा अर्थक्वेक ना आ जाए। पर अर्थक्वेक पेनिनसुलर इंडिया में आना बहुत गुंजाइश कम है, that's a very less possibility it will happen there. तो उम्मीद है आप ये क्लियर है, समझ चुके हैं। Hope everyone is fine there, सबको समझ में आ गया है। चले चले चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए कुछ और देखते हैं अब टॉपिक में। Six Hezbollah fighters killed in strikes, Israeli warplanes fly over Beirut. अब बेरूत में क्या हो रहा है आप समझ सकते हैं, इंटरनेशनल ऑर्डर है, लोकेशन देखना मेरे लिए जरूरी है। पेज 14 पे पहुंच जाइएगा, अखबार पे आपको दिखेगा। अब आप इसे पढ़ के भी क्या निकालेंगे?
छह हिजबुल्लाह फाइटर खत्म, Israeli warplane fly over Beirut. मैं क्या पढ़ के निकालूं? मैंने क्या निकाला, बस कि एक ही चीज देखो इसमें, और वो क्या है, ये है। फिर से मैं आप देख लीजिए, इजराइल का बॉर्डर लेबनान से लगता है। ये है मेरा सीरिया और इजराइल का बॉर्डर, जहां पे आपका क्या बना हुआ है, गोलान हाइट्स। गोलान हाइट्स यहां बने हुए हैं। ये पार्ट क्या है आपका, ये पार्ट वो है जो हिजबुल्लाह ने ऑक्यूपाई कर रखा है। हिजबुल्लाह ने बोला हम इजराइल को नहीं छोड़ेंगे, इजराइल ने बोला हम तुमको देखते रहेंगे, ईरान बोला कि तुम सब एक दूसरे को देखते रहो तभी मैं चल पाऊंगा। ईरान ने तीन एच को पैदा कर दिया, हिजबुल्लाह, हमास और हाउदीज, ये तीनों इजराइल को देख रहे हैं। इजराइल गाजा को देख रहा है, गाजा में हमास को देख रहा है, इजराइल ने गाजा को खराब कर दिया और इसके लिए बोला लेबनान की मैं छोड़ूंगा नहीं। यहां से ईरान बोलता मैं छोड़ूंगा नहीं, नीचे से यमन के हाउदीज बोलते हैं मैं छोड़ूंगा नहीं, इजराइल बोला तुम क्या मुझे नहीं छोड़ोगे, मैं ही तुम्हें छोड़ देता हूं, लो बम पकड़ो सब लोग, सबको बम फेंक फेंक के फेंक फेंक के धुआं धुआं कर रखा है इजराइल ने इस समय, फिर भी ये लोग समझ नहीं पा रहे। ईरान में घुस करके इजराइल के लोगों ने, इजरायली डिफेंस फोर्सेज ने हमास के लीडर को मारा, इस्माइल हनिये को मारा है ईरान के। ईरान अभी भी नहीं समझ पा रहा है। अब इसमें बार बार क्या देखिए, एक चीज बस देख लीजिए, बॉर्डर देखना आपके लिए बहुत जरूरी है। लेबनान बॉर्डर करता है मेडिटेरेनियन सी को, यस। सीरिया करता है, यस, ऊपर से कर रहा है। इजराइल करता है, इजिप्ट करता है, जॉर्डन मेडिटेरेनियन सी को टच नहीं करता है, जॉर्डन मेडिटेरेनियन सी को टच नहीं करता है, याद रखिएगा, याद रखिएगा। Hello hello hello, good morning everyone. चलिए आगे बढ़ते हैं, जय हिंद। Bangladesh crisis, garment orders may shift to India in short term. अब देखिए ऐसा है कि भैया हमारे पड़ोसी मुल्क में कुछ नुकसान हो रहा है तो हमें नहीं लगता कि नैतिकता के आधार पर कोई फायदा उठाएगा, पर अब ऑर्डर्स तो हैं बांग्लादेश के पास। तो इंडस्ट्री की अगर बात करें तो फिलहाल कुछ चीजें हम देखने को यहाँ हमें मिल रही हैं कि बांग्लादेश ने अपने आप को, आपको बता दें, अगर इंडस्ट्री की बात करें तो बांग्लादेश ने अपने आप को एक, एक गारमेंट इंडस्ट्री के तौर पर बहुत ज्यादा विकसित कर लिया था। अब चूंकि बांग्लादेश में हालत उतनी ठीक नहीं है तो लोगों का अनुमान है कि हो सकता है जो ऑर्डर्स यहां दिए जा रहे हों वो ऑर्डर्स अब भारत की तरफ आ सकते हैं। अब आएंगे तब देखा जाएगा, पर आपको यह भी बता दें कि बांग्लादेश के बाद अगर इस पूरे रीजन में किसी ने अपने आप को गारमेंट इंडस्ट्री में डेवलप किया है तो वो भारत नहीं है, वो आपको पता है कौन है, वो वियतनाम है। ऑर्डर यहां पे भी तो जा सकता है ना, वियतनाम में चला जाएगा, आपके पास क्यों आएगा? आपके यहां तभी आ सकता है जब आपने गारमेंट इंडस्ट्री पे काम कर रखा हो। आपके यहां आप कॉटन उगाते रह गए, आप कॉटन को एक्सपोर्ट करते रह गए, दुनिया इंडस्ट्री बनाती चली गई। आपके पास इतनी इंडस्ट्रियल नहीं बन पाई है क्योंकि आपका ध्यान सर्विसेज सेक्टर पे था और आप सर्विसेज सेक्टर पे ही ध्यान देते रह गए। तो पॉइंट अपना यही है कि गारमेंट इंडस्ट्री बांग्लादेश का बहुत पावरफुल रहा है, इसके पास ऑर्डर बहुत अच्छे खासे आ रहे थे, तो लोगों का मानना है कि अब ये शायद इंडिया को मिल जाएंगे, पर सर अभी वियतनाम ही बाकी है।
वियतनाम के पास भी इंडस्ट्रियल पावर आ चुका है और यहां पर ये लोग अपना नया ऑर्डर लेंगे बांग्लादेश के नाम पर। भारत को तब मिल सकता था जब भारत अपना इंडस्ट्रियल प्रोवेस गारमेंट इंडस्ट्री में प्रूव किया होता, पर प्रूव किया ही नहीं इतने सालों से। नीति आयोग 2015-16 से बोल रहा है, इकोनॉमिक सर्वे 14-15 से बोल रहा है कि भैया ऐसा है कि अपना अपैरल बिजनेस अच्छा कर लो, ना जाने कहां खो जा रही है चीज। एंड हेंस हम लोग हर बार यही बोलते हैं, every time we do a critical analysis की इंडस्ट्री को बढ़ावा देंगे, और हर बजट में कुछ ऐसा आता ही नहीं। हर साल हम लोग यही आंसर में लिख के आते हैं, इंडस्ट्री को बढ़ावा दो। मतलब पिछले पंद्रह साल से तो हम लोग आंसर में यही कर रहे हैं, इंडस्ट्री को बढ़ावा दो, इंडस्ट्री को बढ़ावा दो, इंडस्ट्री को बढ़ावा दो, मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाओ। आज तक नहीं, कानों में नहीं पड़ रही बात है, कहां पता नहीं कहां बोलना होगा जाके, और सब समझ रहे हैं कि यही सबसे बड़ी दुविधा है, फिर भी समझ में नहीं आ रहा लोगों के। छोड़िए आगे बढ़ते। Turmoil further delays Agartala Akhaura link. जैसे तैसे करके हम लोगों ने कोशिश की थी कि बांग्लादेश से कुछ अपने रास्तों को बनाएं ताकि हमारा नॉर्थ ईस्ट का भी डेवलपमेंट बांग्लादेश के ही रास्तों के कारण हो सके। हमने इंडिया बांग्लादेश के रिलेशन में एक चीज देखी, पेज इलेवन पे आप इसको ढूंढ सकते हैं, अगरतला अखौरा लिंक हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है सर। आइए देखते हैं कहां पर है। ये देखिएगा, आपने क्या किया था, ये है अखौरा अगरतला का लिंक। हम लोगों ने कोशिश किया था कि हम कोलकाता से सीधे यहां पे जोड़ दें। अब ढाका में अगर आप या बांग्लादेश में अगर आप देखें तो एक ऑलरेडी एक रेलवे लाइन है जो ऐसे चलती है, जो चित्तगोंग पोर्ट तक जाती है, चित्तगोंग पोर्ट तक जाती है और यहां पे आती है, यहाँ पेट्रापोल जो हमारा एक बना हुआ है, यहाँ पर एक एंट्री बना हुआ है, भारत में लोग आ सकते हैं यहाँ पे। कोलकाता से हम यहां पर जाते पेट्रापोल पे और हम सीधे इस लाइन को पकड़कर अगरतला अखौरा लिंक हम बना रहे थे। लगभग आपको बता दें इसकी लेंथ ज्यादा तो नहीं थी, लगभग 12.2 किलोमीटर के आसपास थी। भारत ने अपने तरीके अपने तरफ का 5.8 किलोमीटर बना लिया था। भारत ने अगरतला से लेकर बांग्लादेश के बॉर्डर पे अपना बना लिया था। अब इसके बाद के बनाने की जिम्मेदारी बांग्लादेश की थी अखौरा तक की। अब बांग्लादेश पिछले सात साल छह साल से एक बजट नहीं दे पा रहा है, रेलवे लाइन नहीं बिछा पा रहा है। हम लोग इतना बोलते रह गए भाई बिछा ले, जल्दी बिछा ले, जल्दी बिछा ले, बिछा ही नहीं रहा था। ना जाने किस फितूर में जी रहा था बांग्लादेश। और अब रेवोल्यूशन हो गया, अब तो हमारी जो बची कुची आस थी वो भी खत्म हो चुकी है। अब तो हमें कंफर्म हो चुका है कि वो जोड़ ही नहीं पाएंगे। अब जोड़ नहीं पाएंगे तो स्वाभाविक सी बात है, देखिए हम अपने नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करना चाहते थे। क्यों? क्योंकि हमारे पास एक छोटा सा दिक्कत था, वो ये है कि आप जब भारत से निकलेंगे तो एक चिकन नेक ही बस पड़ता है, जिसके बाद आप।
मेरे पास एक यही रास्ता है जिससे मैं निकलता हूं और अपने पूरे नॉर्थ ईस्ट को एक्सेस करता हूं। तो अगर मुझे अपने नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करना था तो मुझे लिंक देना था। हमने बांग्लादेश के माध्यम से लिंक देने की कोशिश की, हमने म्यांमार के माध्यम से लिंक देने की कोशिश की, और हमने जहां से लिंक देने की कोशिश की वहीं पर तख्ता पलट होता जा रहा है। हमने म्यांमार से जोड़ने की कोशिश की अपने भारत के नॉर्थ ईस्ट को, तख्ता पलट, आर्मी रूल। हमने बांग्लादेश से कोशिश की जोड़ने की, खत्म कहानी। अब आर्मी बोले कि हम मैनेज करेंगे, अब अपोजिशन आ जाएगी। जो अपोजिशन सर आने वाली है हम आपको बता दें, जिया खालिदा ये चाइना से बहुत ज्यादा संपर्क में है, और वहां पे फिलहाल आपको बता दें माइनॉरिटी के खिलाफ रायट्स चालू हो चुके हैं, कल मौतें हुई हैं, एक होटल को फूंक दिया गया। ऐसे सिचुएशन में आप उम्मीद करते हैं कि बांग्लादेश आपका रेलवे लाइन बैठकर बनाएगा? वो अपनी टेलीफोन लाइन ना बनाए फिलहाल, तो वो रेलवे लाइन क्या बनाएगा? अब अपने ये दस साल तक का डिले हो गया अभी। अब यहां पे कुछ अलग ही चीज हो तो समझ में आएगा, नहीं तो अगला दस साल के लिए खत्म ये लाइन की बात है। आप यहां से म्यांमार से जुड़ने जा रहे थे, म्यांमार में भी उल्टा हो गया, म्यांमार में आर्मी रूल आ गया, जनता रूल आ गया। तो मतलब मैं कोशिश पूरा कर रहा हूं कि मैं ईस्ट को डेवलप करूं, नॉर्थ ईस्ट को डेवलप करूं, पर मैं कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूं। और जब तक कनेक्टिविटी नहीं होगी सर, डेवलपमेंट बहुत दूर रह जाएगा। ये सबसे बड़ी दिक्कत है। ठीक है, आइए देखते हैं अब आगे क्या होगा। पर फिलहाल एक चीज तय है कि भारत अपने डिप्लोमेटिक चैनल्स को हमेशा तैयार रखेगा कि बांग्लादेश में जो भी हो हम लोग तुरंत संपर्क करेंगे इनसे, हम इनकी गवर्नमेंट से बात करेंगे। शेख हसीना फिलहाल हो सकता है पॉलिटिकल क्लाउड से दूर हो जाएं, पर हो सकता है आगे चलकर वो आएंगे तब देखा जाएगा। पर हम लोग बांग्लादेश को नहीं छोड़ सकते, हमारे इन्वेस्टमेंट्स हैं वहां पे, हमारा पैसा लगा हुआ है, हमारी लाइंस हम बिछाने की कोशिश कर रहे हैं, कब से हम लोग वहां कुछ ना कुछ अपना डील कर रहे हैं वहां। और वेस्ट बंगाल के बीच में आप देखेंगे तो लोगों के ट्रेड बहुत होते हैं, पैसा बहुत होता है। इन सब चीजों के मद्देनजर डिप्लोमेटिक टाई तो हम इनसे नहीं छोड़ेंगे, जो भी गवर्नमेंट आएगी देखा जाएगा। आगे बढ़ते हैं, याद रखिएगा ये क्वेश्चन आपके दिमाग में होना चाहिए। अगरतला, त्रिपुरा और अखौरा, यहां पे आपका रेलवे लाइन बनाने की बात थी। आगे बढ़ते हैं। On UP's stringent anti conversion law, governance की बात है, आठवें पेज पे दिखेगा। हालांकि इसमें हम चाहते तो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म भी जोड़ सकते थे, पर हमने सोचा कि चूंकि लॉ बनाया जा रहा है तो इसको इसी हिसाब से पढ़ते हैं कि क्या आखिर हुआ जा रहा है। भाई देखिए, एक बात बहुत ज्यादा उठती है कि एंटी कन्वर्जन लॉ होना चाहिए या नहीं।
कुछ लोग का यह मानना है कि कुछ लोग अपने धर्म को इतना ज्यादा प्रचार करते हैं और सिर्फ प्रचार करते नहीं हैं, दूसरे को फोर्स करते हैं कि तू मेरा ही अपना लो। प्रचार करने में कोई भी बुराई नहीं है, आप बिल्कुल प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, आप उसको बढ़िया सा जो आप उसका बताना चाहें गुण आप बताइए, पर आप दूसरे को फोर्स नहीं कर सकते कि तुम मेरा ज्वाइन करो नहीं तो ये कर दूंगा। अगर आपने ये किया तो इस फोर्स रिलीजियस कन्वर्जन के खिलाफ भारत में वैसे तो लॉ नहीं था, और क्यों नहीं था हम इसके ऊपर भी चलते हैं, सुनिएगा बहुत गौर से। अगर रिलीजियस कन्वर्जन मैं किसी का करवा रहा हूं तो कहीं ना कहीं उसके फंडामेंटल राइट पर एक आघात है, क्योंकि वो कुछ और चाहता था, आप उसको फोर्स करा रहे हैं। पर ये चाहने और फोर्स के बीच में बहुत थिन लाइन है। कई बार चाह रहा होगा, हम उसको बोलेंगे फोर्स कर रहा है, देखो। कई बार फोर्स कर रहा होगा, हम बोले होंगे चाह रहा है, तो बहुत थिन लाइन है। मतलब आप किसी चीज को फोर्स्ड बोलें और किसी चीज को चाह बोलें, इसके बीच में बहुत थिन लाइन है एक। तो आर्टिकल 25 आकर यहीं रुक गया। आर्टिकल 25 ने हम सबको मोहलत दी, हम सबको टाइम दिया, हम सबको बोला एक राइट है आपके पास। वो राइट क्या है कि आप अपना जो रिलीजन है प्रोफेस करिए और आप सक्षम है करने को, आपको कोई रोकेगा नहीं। पर अगर मैं कहीं कन्वर्जन होता हुआ देख रहा हूं तो जो एक थर्ड पार्टी ग्रुप बनता है जो हमेशा उंगली उठाता है, वो बोलता है देखो ये गलत तरीके से हो रहा है, ये फोर्स कर रहे हैं लोग, इसको पकड़ो इन लोग को। अच्छा, हो सकता है वो फोर्स ना हो, चाह हो। कई जगह हो सकता है कि चाह हो पर उसको फोर्स का नाम दिया दिया जाए। कई जगह हो सकता है फोर्स किया जा रहा हो पर वाकई में चाह हो, ये भी हो सकता है। तो आर्टिकल 25 रुक जाता है, बेचारा परेशान हो जाता है कि मैं करूं क्या। आइए समझते हैं कि ऐसी क्या बातें हो रही थी। हम आपको एक बड़ा कॉन्टेक्स्ट देते हैं। आप अगर आर्टिकल 25 पढ़ेंगे तो आपको मिलेगा people have the freedom to practice, profess and propagate any religion. You have this right. It is your right. You can practice, profess, propagate. आप फैलाइए, आप उसमें जो आपको करना इवेंट्स आप करिए, कोई मनाही नहीं। Religious groups have also the right to govern their own religious affairs as long as they abide by public morality, health order. मतलब आप रिलीजियस ग्रुप अगर हैं तो आपको जो बढ़िया लगता है अपने रिलीजन के लिए आप करिए, पर हाँ आप मोरालिटी, हेल्थ ऑर्डर को देखकर ही कर सकते हैं। There are no national restrictions और रेगुलेशंस ऑन रिलीजियस कन्वर्जन्स। बड़ी बात है, भारत में कोई कानून नहीं है यूनियन का जो रिलीजियस कन्वर्जन को रोकता हो, कोई कानून नहीं है। 2015 में लॉ मिनिस्ट्री से पूछा गया था कि सरकार आप क्यों नहीं बना देते हो एक लॉ, कन्वर्जन को रोक दीजिए। सरकार ने साफ किया कि नहीं नहीं नहीं, मेरे पास पावर नहीं है, क्योंकि फ्रीडम ऑफ रिलीजन तो है ही सबके पास, अगर कहीं रोकना है तो स्टेट्स को रोकना होगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बड़ी बात की थी, anti conversion laws are constitutional. बोला कि अगर आप कोई एंटी कन्वर्जन लॉ बनाते हो धर्मांतरण के खिलाफ अगर आप लॉ बनाते हो तो वो संवैधानिक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर आप याद रखना आप किसी की इंडिविजुअल राइट से खिलवाड़ नहीं करोगे। आप किसी के individual right to enjoy that freedom of religion आप उसमें नहीं करोगे। पर बहुत सारे केसेस ऐसे मिलते हैं जहां पर लोगों को टारगेट किया जाता है, प्रोसिक्यूट किया जाता है इस नाम पर कि देखो धर्मांतरण हो रहा है। अब यूपी ने एक लॉ बनाया था, आइए देखते हैं क्या हुआ था। यूपी ने एक एंटी कन्वर्जन लॉ बनाया था जो ऑलरेडी बहुत चर्चा में था, पर इसको और स्ट्रिंजेंट किया जा रहा है। 2024 में एक अमेंडमेंट हो रहा है इसमें, जिसके हिसाब से इसको और स्ट्रिंजेंट बनाया जा रहा है। कैसे? एग्जिस्टिंग लेजिस्लेशन कहा गया था कि देखिए बहुत स्ट्रिंजेंट नहीं है, हम इसको और मजबूत बनाना चाहते हैं। और गवर्नमेंट की डेटा से पता चलता है जनवरी 2021 से लेकर अप्रैल 2023 तक कि 427 केसेस रजिस्टर्ड हुए थे अंडर that, 427 cases registered हुए थे under this anti conversion act. और क्या चेंज होगा? पहले अगर कोई पर्सन कन्विक्टेड है ऑफ अनलॉफुल कन्वर्जन, मतलब आप गलत तरीके से कन्वर्जन अगर करा रहे हैं तो मिनिमम प्रिजन टर्म था आपका 1 ईयर का, मैक्सिमम था 5 इयर्स का। अब क्या हो गया है, 15,000 का फाइन भी था उस समय। अब क्या हो गया है, अब बोला ऐसा भैया मिनिमम टर्म 5 साल का है, मैक्सिमम 10 साल का है, और जो पेनाल्टी लेंगे ना वो 50,000 रुपया लेंगे। 5 साल का, 5 साल का जेल टर्म जो कि 10 साल तक बढ़ सकता है और 50,000 रुपए का जुर्माना। पहला स्ट्रिंजेंट, पहला हार्श या एक स्ट्रिक्ट चीज। Unlawful conversion involving a minor, अगर कोई माइनर इन्वॉल्व है, एक महिला इन्वॉल्व है, या फिर person belonging to schedule caste और शेड्यूल ट्राइब इन्वॉल्व है, पेनाल्टी सर आपके ऊपर होगा प्रिजन टर्म का 5 से 14 साल तक हो सकता है, और पैसा पेनाल्टी जो होगा वो 25,000 से बढ़कर अब 1 लाख रुपया हो गया कि अगर आपने किसी माइनर, किसी महिला, किसी member of SC ST के खिलाफ अगर आप कन्वर्जन कर रहे हो या उसको कन्वर्ट कराने में लगे हो फोर्सफुली, तो आपके ऊपर जुर्माना और जेल टर्म 5 से 14 साल। और सुनिए, अमेंडमेंट ने इंट्रोड्यूस किया है दो नई कैटेगरी ऑफ ऑफेंस। पहला, newly added subsection to section 5, ये सेक्शन मत याद रखिए, a prison term of 7 years extendable to 14 साल अगर कोई बाहर से फॉरेन फंड लेता है और फंड को यूज करता है इलीगल इंस्टीट्यूशन चलाने के लिए जो अनलॉफुल कन्वर्जन करते हैं, मतलब बाहर से पैसा लेकर भारत में अनलॉफुल कन्वर्जन अगर आप कराएंगे तो भैया ऐसा है कि 7 साल की जेल है जो 14 साल तक जा सकती है और 10 लाख रुपए का जुर्माना है। इतना ही नहीं, अगर कोई पर्सन को आप डराते हैं, धमकाते हैं, बोलते हैं कि देखो तुम्हारा प्रॉपर्टी छीन लेंगे, तुम्हारी जान ले लेंगे अगर तुम नहीं बदलोगे, तो ऐसा है मिनिमम 20 साल के लिए जेल में जाएंगे, मिनिमम 20 साल के लिए जेल में, which can be extended to life imprisonment. मतलब स्ट्रिंजेंट बनाया जा रहा है ना और इसको मजबूत किया जा रहा है ताकि लोग डिटरेंस रहे लोगों के मन में।
Amendment now grants legitimacy to such third party complaints. मतलब पहले क्या होता था कि जो बदला जा रहा है और जो बदल रहा है वो क्यों कंप्लेन करेंगे, थर्ड पार्टी कम पड़ोसी कंप्लेन करते थे जाकर, तो एफआईआर नहीं लिखता था। बोला कि पहले के लॉ में क्या था कि जो बदल रहा है वही कंप्लेन करेगा, अब जो बदल रहा खुद सदमे में है वो कैसे कंप्लेन करेगा? तो थर्ड पार्टी को भी अब एलिजिबल बना दिया गया है कि आप भी कंप्लेन कर सकते हो, आप भी कंप्लेन कर सकते हो, आप भी एफआईआर कर सकते हो। तो स्वाभाविक सी बात है अब एफआईआर के जो नंबर है वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि हर कोई अब बोलेगा देखो वो सर उधर बदल रहा है, वो उधर बदल रहा है, अब कुछ भी अब बढ़ जाएगा एफआईआर। अच्छा, अमेंडमेंट ने इंट्रोड्यूस किया है twin condition of bail also. अब बेल मिलना भी आसान नहीं है सर, हम आपको बता दें अनलॉफुल एक्टिविटीज एक्ट 1967 अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें लगेगा जल्दी से बेल नहीं मिलती। यहां तक कि मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में सोचिए केजरीवाल साहब मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट बेल ही नहीं मिल पा रही है, तो आपके पास अब बेल के कंडीशंस को भी और स्ट्रिंजेंट कर दिया गया है। हालांकि उत्तर प्रदेश में बस ऐसा लॉ नहीं है, ऐसा लॉ बहुत जगह है, ओडिशा में है, मध्य प्रदेश में है, अरुणाचल में है, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश अभी इसको लाने की सोच रहे हैं, बहुत नया नया लेकर आए हैं, या तो उत्तराखंड अभी नया लेकर आया है। तो एंटी कन्वर्जन लॉज भारत में राज्य सरकार लेकर आ रही है। और फिलहाल आपको बता दें कि यहां पर आर्टिकल 25 का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस दिखता है, क्योंकि एक थिन लाइन बनी है सर। आप कब फोर्स इसको कहें और कब आप इसको चाहें विलिंगली, ये पता नहीं चलेगा। Subject to case to case basis होगा और आर्टिकल 25 यहीं पर आकर थम जाता है। That is all, that is all. आगे बढ़ते हैं, कुछ जजमेंट हम आपको दिखाना चाहेंगे, बड़े इंपॉर्टेंट है। Hadiya versus Ashokan KM, Supreme Court ने एफर्म किया कि adults have the right to marry and convert to another religion of their choice. इसने एम्फसाइज किया था that state should not interfere with the individual's freedom to marry and convert. पर, पर इतना आसान भी नहीं है सर, इतना आसान भी नहीं है। आप अपना धर्म बस इसलिए बदलो कि मेरी शादी हो सके, ये नहीं पॉसिबल है। अब हमारे पास सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है भैया कि अगर यहां से, अगर यहां पे कोई ऐसी शादी हो जिसमें आप सिर्फ आप शादीशुदा हो मान लीजिए, अभी हाईकोर्ट का जजमेंट आपको बताते हैं, इलाहाबाद हाईकोर्ट का, जिसमें एक व्यक्ति ऑलरेडी शादीशुदा है, वो दूसरी शादी कर रहे हैं और बोल रहे हैं कि सर हमने तो अपना धर्म बदल लिया। भैया आप अपना धर्म बदल रहे हो शादी करने के लिए, not allowed, it is not allowed. मतलब आप शादी के लिए धर्म नहीं बदल सकते। अच्छा, के एस पुट्टास्वामी और प्राइवेसी जजमेंट की बात है, हाँ सही बात है भाई, इंडिविजुअल आपका वाइटल मैटर से कंसर्न टू लाइफ है, तो आप अपना प्राइवेसी है, प्राइवेट चीजें आप अपना जजमेंट लो, कोई दिक्कत नहीं। लता सिंह का केस आपका बताते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने बोला हाँ, right of individuals to marry a person of their choice irrespective of religion, caste और social status, it declared any interference by this, uh, in this right by the state will be freedom of choice. सही बात है। सरला मुदगल का केस बताते हैं, conversion to another religion for the purpose of marriage is permissible, however it clarified that such conversion should not be used as means to evade legal obligations or responsibilities. बोला ऐसा कि तुम धर्म बदलकर शादी करो, चलो ठीक है करो, पर पहले पता चला ऑलरेडी शादीशुदा हो, तुम्हारा लीगल ऑब्लिगेशन है, तुम लीगल ऑब्लिगेशन को हटाने के लिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी से बचने के लिए दूसरा धर्म बदलकर शादी कर रहे हो, अलाउड नहीं है। सरला मुदगल केस बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सरला मुदगल केस बोला, court stated that conversion solely for the purpose of marriage are void and can not serve as a legal defence. Solely for the purpose, शादी के लिए धर्म बदल रहे हो, एकदम इलीगल है, कुछ नहीं बचा सकता। Pushpa Bai versus CT Selvaraj, Supreme Court ने अफर्म किया individuals have the right to convert to another religion provided the conversion is genuine and voluntary. मतलब एक ही चीज निकल कर आ रही, कन्वर्ट होना अलाउड है, आपका फ्रीडम है, पर कन्वर्ट किस इंटेंशन के लिए किया गया है, कन्वर्ट किस प्रोसेस से किया गया है, उस पर प्रश्न मार्क लगेगा। अगर इंटेंशन है कि सर शादी हो जाए फिर से हो जाए तो गलत है, अगर सिर्फ पोस्ट कन्वर्जन देख रहे हैं तो गलत है। हाँ, जेन्युइन कन्वर्जन है, आपकी आंखें खुल गई, आपके ध्यान चक्षु खुल चुके हैं, आहा मैं इस रिलीजन में जाना चाहता हूं, तो आप जाइए, आपका स्वागत है। पर अगर कोई बंदूक के नोक पर आपको बोलता है, आपकी प्रॉपर्टी को कब्जा करके बोलता है, या फिर सिर्फ शादी के लिए आप करना चाहते हैं, तो सर वो गलत है। तो आप ये प्रूव करिए कि आपके ज्ञान चक्षु खुल चुके हैं, तब आप कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी रिलीजन में। आइए आगे बढ़ते हैं, अगले टॉपिक पे चलते हैं। अच्छा, इस टॉपिक को पहले हाथ जोड़ लीजिएगा, ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और बड़ा मुश्किल भी होता है टॉपिक, पर आइए कोशिश करते हैं सरल करने की। Counting the poor having nutritional deficiency. अच्छा, गवर्नेंस का टॉपिक है और गवर्नेंस में आप पॉवर्टी की अगर बात करेंगे तो सर जब से भारत आजाद हुआ है तब से फिलहाल हम एक ही चीज ढूंढने में लगे कि भैया कितने गरीब हैं, और हर बार हमारे आंकड़े बदल जाते हैं। कभी हम बोलते हैं भारत की 50% आबादी गरीब थी, आज हमें मिल ही नहीं रहे, गरीब ही नहीं मिल रहे, हम बोले कोई गरीब नहीं है आज, ये कैसे पॉसिबल है? तो कहीं ना कहीं हमारे आंकड़े जो हम फॉर्मूला बनाते हैं उन्हीं में कुछ भेदभाव होगा। अब एक नया फॉर्मूला आ गया है सर, नया फॉर्मूला क्या, आइए आपको लेकर चलते हैं, थोड़ा इम्तिहान रखिएगा, चिंता मत करिएगा। NSSO, National Sample Survey Office, release किया है बहुत रिसेंटली एक detailed report based on household consumption expenditure survey. जी हाँ, हाउस होल्ड मतलब हम सब एक हाउस होल्ड हो सकते हैं, एक परिवार का कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, कि कंजम्पशन के ऊपर कितना एक्सपेंडिचर है 2022-23। Along with the report, the unit level data on household consumption expenditure is available in the public domain. अब ये सब कहानी छोड़ दीजिए, हम क्या ढूंढ रहे हैं कि कितने लोगों ने कंजम्पशन किया है फूड आइटम और नॉन फूड आइटम, कितने लोगों ने फूड आइटम कंज्यूम किया है, नॉन फूड आइटम कंफ्यूज किया, कंज्यूम किया है। फूड आइटम का मतलब कि मैं अपनी भूख मिटाता हूं, नॉन फूड का मतलब मैं चूंकि सांसारिक जीवन जी रहा हूं तो वहां पे मुझे कुछ खर्चा करना पड़ेगा।
सर पहले अगर आप चलें, लकड़वाला कमेटी, तेंदुलकर कमेटी, रंगराजन कमेटी ने पहले ही लाइन और बास्केट बना रखा है कि देखो एक पॉवर्टी लाइन है, इसके नीचे अगर कोई है तो पुअर है, इसके ऊपर कोई पुअर नहीं है। एक पॉवर्टी बास्केट, अगर तुम इतना खर्चा करते हो तो तुम पुअर नहीं हो, इससे कम करते हो तो पुअर हो। समझिएगा, लेकर चलते हैं। लकड़वाला कमेटी उन्नीस सौ तिरानवे में, और बोल देखो अगर आपको निकालना है कि कितने लोग पुअर हैं तो आप क्या निकालो, कैलोरी इंटेक निकालो बेस्ड ऑन कंजम्पशन एक्सपेंडिचर। कितना कैलोरी इंटेक करना अनिवार्य है, अगर तुम इतना अनिवार्य कैलोरी ले रहे हो तो तुम गरीब नहीं हो। मतलब इससे कुछ और नहीं देखा, बस कैलोरी की बात की, मतलब गरीबी एक सांसारिक जीवन में बस भूख और खाना ही बड़ी चीज है। अगर आपको खाना मिलता है तो आप गरीब नहीं हो। वो बात और है कि आपको एजुकेशन ना मिले, आपको कुछ इंस्टीट्यूशन ना मिले, आप कहीं हेल्थ ना देख पाओ, बात और है, पर अगर आपको खाना मिल रहा है तो आप गरीब नहीं हो। ये लकड़वाला भाई साहब बोल के गए। तेंदुलकर भाई साहब आते हैं, दो हज़ार चार पांच की बात थी। इन्होंने बोला कि देखो नहीं, नहीं, नहीं ऐसा है, बेसिक रिक्वायरमेंट होता है कुछ लाइफ का, हाउसिंग है, क्लोथिंग है, शेल्टर है, एजुकेशन है, सैनिटेशन है, ट्रैवल है, हेल्थ एक्सेट्रा है। मैं इन सबको काउंट करूंगा तभी तो पॉवर्टी बता पाऊंगा। तो इन्होंने बोला नहीं नहीं नहीं, चलो कैलोरी बेस्ड से दूर चलो, कैलोरी बेस्ड से दूर चलो, कैलोरी बेस्ड नहीं चाहिए मुझे, ये सब चाहिए। और इनके हिसाब से एक लाइन बनी। तीसरा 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 रंगराजन साहब आए। रंगराजन साहब ने बोला देखो लकड़वाला साहब ने जो बोला था बिल्कुल सही बोला था। इन्होंने बोला एक कंजम्पशन बास्केट बना लो, that this consumption basket should have a food component that satisfies certain minimum nutrition requirement as well as non food item. तो इन्होंने क्या कि बास्केट बना दिया, कुछ फूड आइटम का, कुछ नॉन फूड आइटम का, और उसका पैसा निकाल लिया। अगर आप इतना पैसा खर्चा करते हो फूड आइटम जोड़ के और नॉन फूड आइटम जोड़कर तो आप गरीब नहीं हो, और अगर आप इससे कम करते हो तो आप गरीब हो। आइए देखते और इन्होंने क्या किया। तो लकड़वाला कमेटी ने बोला कि देखो ऐसा है कि आप इसको कैलोरी के कैलोरिफिक वैल्यू के आधार पे कर लो, मतलब खाना जो आप खाते हो तो आपको एनर्जी मिलती है उसके आधार पे कर लो। तेंदुलकर साहब ने बोला कि देखो ऐसा है, पर कैपिटा एक्सपेंडिचर अगर आपका सत्ताईस रुपए और तैंतीस रुपए है डेली रूरल और अर्बन एरिया में, तो आप गरीब नहीं है। और इसके हिसाब से बाईस प्रतिशत पॉपुलेशन बस बिलो पॉवर्टी लाइन है। रंगराजन साहब ने और बड़ी बात कह दी। रंगराजन साहब के हिसाब से इन्होंने बोला कि देखो ऐसा है, कुछ फूड आइटम है, कुछ नॉन फूड आइटम है, पैसा निकाला और जोड़ जाड़ के बोल दिया कि देखो ऐसा है कि पॉवर्टी लाइन भारत में तीस प्रतिशत के आसपास है, मतलब तीस प्रतिशत जो जनता है वो गरीब है। सर एकदम वैरिड फिगर आ रहा है, तीस प्रतिशत बाईस प्रतिशत, इनके हिसाब से तो कोई गरीबी नहीं है। लकड़वाला साहब को यूज करें कोई गरीबी नहीं, तो खाना मिल रहा है तो आप गरीब नहीं है।
अब आप फिलहाल 2024 में और आप अगर दिमाग लगाकर सोचें कि पॉवर्टी का एक एस्पेक्ट नहीं ले सकता हूं, पॉवर्टी आज मल्टी डायमेंशनल लेवल पर है सर। घर का होना ना होना, बिजली का होना ना होना, एजुकेशन हेल्थ फैसिलिटी का होना ना होना, सब सर आपके पॉवर्टी के दायरे में आता है। तो खाना अगर बस मुझे मिलता है तो इसका यह मतलब नहीं कि मैं गरीब नहीं हूं। अब दूसरी चीज समझिएगा क्या किया गया, समझते हैं। अब लकड़वाला कमेटी के हिसाब से पॉवर्टी लाइन बनाई गई थी, रूरल में 28.3% गरीब आए, ऑल इंडिया 27.5 हो गया। तेंदुलकर साहब के हिसाब से आपका टोटल 21.9 हो गए और आपका इनके हिसाब से 30% के आसपास हो गए। लकड़वाला साहब ने कैलोरीफिक वैल्यू बस यूज की, फिर भी ठीक ठाक गरीब आ गए, सत्ताईस साढ़े सत्ताईस प्रतिशत आ गए थे। अब आज की हम जब बात करें तो मेरे पास एक नया मेथड आया है, उस मेथड का नाम है PCCR, daily per capita calorie requirement for a healthy life based on the recommended energy requirements for Indians of different age, sex, activity categories. इसके साथ साथ सिर्फ कैलोरी नहीं, हम लोग दूसरा भी नॉन फूड आइटम्स को भी जोड़ेंगे। कैलोरी के साथ साथ हम नॉन फूड आइटम्स को भी जोड़ेंगे और इन दोनों को जोड़कर हम लोग एक नतीजे पे पहुंचेंगे। तो जो पीसीसीआर है वो एस्टिमेट किया गया 2172 kilo calorie for rural India और 2135 for kilo calorie for urban India. मतलब रूरल इंडिया में ज्यादा आप देखेंगे किलो कैलोरी का रिक्वायरमेंट। अगर मैं इसके हिसाब से निकालता हूं तो लगभग टोटल जो प्राइस निकल कर आता है वो आता है दो हजार एक सौ संतानवे रुपए। और अगर आप रूरल इंडिया में निकालें या, या टोटल निकालें जिसमें रूरल इंडिया का 3077 हो सकता है और अर्बन एरिया का ज्यादा हो सकता है। इसका क्या मतलब है, ऑल इंडिया का 2197 है मान लीजिए, मतलब फूड का कुछ इतना है, नॉन फूड का कुछ इतना है। अब सर स्वाभाविक सी बात है, इसके हिसाब से हमने जब निकालना तो हमें पता चला 17% रूरल एरिया का रहा है, 14% अर्बन एरिया का रहा है। अब छोड़ दीजिए सबको, आइए हमारे साथ चलिए। अब हम एक न्यू मेथड बनाने की कोशिश कर रहे हैं पॉवर्टी का, जिसके हिसाब से मैं per capita calorific requirement plus non food items को जोड़कर कुछ कॉस्ट निकालता हूं। इस कॉस्ट को निकालता हूं मैं और मुझे पता चलता है कि 17% लगभग अर्बन एरिया में और 14% रूरल एरिया में आपके पुअर निकल कर आते हैं। अब आप खुद सोचिएगा सर, क्या आपको लगता है कि ये जो हमने लिखा है फिगर ये सच्चाई है? क्या आपको लगता है ये सच्चाई है? मतलब आइए एक एनालिसिस करते हैं, क्या आपको लगता है ये सच्चाई है? कहां से आप सोच सकते हैं कि अर्बन में, आई थिंक अर्बन, uh, 17 ही दिखा रहे हैं, एक सेकंड बस चेक कर लें हम। Uh, we have got, uh, this, uh, estimated, अच्छा 17 अर्बन में 14, सॉरी सॉरी अर्बन 14 है, अर्बन इज 14, और आपका 17% रूरल। क्या आपको सच्चाई दिख रही है सर? सर सच्चाई है ही नहीं, मतलब प्रैक्टिकल चीजें नहीं दिख रही यहां पर। तो इसका मतलब ये हो सकता है कि आपने कैलोरिफिक जो रिक्वायरमेंट निकाला हो वो एकदम आप ऐसा निकाल चुके हैं कि इंसान बस एक निवाला खाए उसको एनर्जी मिल गई है। और दूसरा, आपने नॉन फूड आइटम्स को बहुत इग्नोर किया होगा, क्योंकि आज का जो जमाना है वो नॉन फूड आइटम्स पे ज्यादा खर्चा करना है। क्यों है सर? हेल्थ है, एजुकेशन है, इंश्योरेंस है, डेली का फंक्शन भी तो अटेंड करना है, शादी ब्याह भी तो करना है, सोशल ऑब्लिगेशंस हैं, इन सब की बात कौन करेगा? हाउसिंग है, आपका कपड़ा है, इन सब में खर्चा तो होगा ही होगा। और अगर इन सब में खर्चा होगा तो सर आप जो बोल रहे हो कि 14% अर्बन में पुअर हैं और 17% रूरल में पुअर हैं, ये तो हमारे सारे डेटा को ही खराब कर दे रहा है। भाई रंगराजन साहब के हिसाब से ही आ रहा था थर्टी, सॉरी, थर्टी परसेंट मान लीजिए, लकड़वाला हिसाब से आ रहा था ये 25% के आसपास, और आपका जो तेंदुलकर कमेटी है उनके हिसाब से भी लगभग 24-25 के हिसाब से आ रहा था। आप तो एकदम ही आधा कर दियो इसको, अभी आधा लेकर जाएंगे कहां? हेंस प्रैक्टिकलिटी नहीं दिख रही। तो आपको अगर अपने एस्टिमेशन ऑफ पुअर करना है सर, तो हम कुछ चीजें आपको यहां बताना चाहेंगे, अगर आप इससे थोड़ा सा हमको दूर लेकर चले। अगर आपको एस्टिमेशन ऑफ पॉवर्टी करना है सर, तो आपको कुछ वे फॉरवर्ड चाहिए। पहला वे फॉरवर्ड है, आपको इकोनॉमिक डेटा चाहिए सबका कि कौन कितना कमा रहा है। इसके साथ ही आपको कंजम्पशन स्टेट वाइज नोट करना पड़ेगा, स्टेट वाइज रिकॉर्ड करना पड़ेगा। आपको नॉन फूड आइटम्स को तवज्जो देनी पड़ेगी। आपको एक बास्केट बनाना पड़ सकता है जो कि रंगराजन साहब ने बनाया था। आपको एक बास्केट बनाना पड़ेगा, ये बास्केट अर्बन और रूरल का अलग हो सकता है, पर आपको नॉन फूड आइटम्स को तवज्जो देनी पड़ेगी, तभी आप नया बना पाओगे ना सर। कैसे बना पा, आपके पास कोई डेटा ही नहीं है, बिना डेटा के आप कैसे बना पाएंगे? समझिए सब लोग। तो ये एस्टिमेशन के लिए मुझे इकोनॉमिक डेटा चाहिए, मुझे कंजम्पशन स्टेट वाइज रिकॉर्ड चाहिए, फिर मुझे चाहिए कि नॉन फूड आइटम और फूड आइटम में मैं क्या-क्या कर सकता हूं, और मुझे बास्केट बनाना पड़ेगा। और जितना प्रैक्टिकलिटी में आप जाएंगे सर, आपको हम आराम से बता सकते हैं कि आज में भी कम से कम कुछ नहीं तो 20 से 30% के बीच में पॉवर्टी कहीं ना कहीं दिखनी चाहिए इस लेवल के हिसाब से। Nothing is that honky donkey in the country, सब बढ़िया चल रहा है, कहीं ना कहीं दिक्कत भी आ रही है, तो इसको अपने एस्टिमेशन सही से करना पड़ेगा। आइए आगे चलते हैं। Powering up to get to 30 trillion economy. अरे बाप रे, सोचिए ये इकोनॉमिक पॉलिसी की बात कर रहे हैं, ये सब पढ़कर आपको कुछ नहीं मिलेगा, कंफर्म कुछ नहीं मिलने वाला, परेशानी मत होइएगा, इधर मत दिमाग लगाइए, आप जो हम बता रहे हैं उस पर दिमाग लगाइए। पेज छठे पे लिखा है, with due respect to these two people जो मैनेजर हैं कहीं ना कहीं, कोई बात नहीं सर, आपने अच्छा लिखा होगा, आपने हमने आपको पढ़ा, आपने अच्छा लिखा है, हम अब आपको बताते हैं कि वाकई में आप क्या बताना चाह रहे थे अपने UPSC के मद्देनजर। Powering up to get 30 trillion dollar economy point, economic policy की बात है, पेज छठे पे लिखा हुआ है, सुनिएगा क्या है, सब लोग गौर सुनिएगा।
थर्टी ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की बात कर दिया भैया। आप छोड़ दीजिए, हम इतना बड़ा बात ही नहीं करना चाहते, हम लिख देते हैं बस, पर हम इतना बड़ा बात ही नहीं करते। अगर आपको थर्टी ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाना है सर, तो आपको कुछ चीजों पे वर्क करना पड़ेगा। सबसे पहली चीज है जो हम पिछले ग्यारह साल से तो हम बोल रहे हैं, जिसको सुने सुने ना सुने अब क्या किया जाए, पर मैन्युफैक्चरिंग को तो आपको बढ़ावा देना ही पड़ेगा, जिसका मतलब है आपको अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज को चेंज करना पड़ सकता है, जिसका मतलब है आपको अपना लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट भी बढ़ाना पड़ेगा, जिसका मतलब है कि आपको यहां पर female labour force participation rate भी बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि वो जुड़ेगी तो आपके इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करेगी। इसका यह भी मतलब है कि आपको अपने अनएम्प्लॉयमेंट को कम करना पड़ेगा, और अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने का मतलब तभी संभव है जब आप अपने इंडस्ट्रियल को ग्रोथ को बढ़ावा दें। एक चीज तो सामने ये आती है। दूसरी चीज, अगर आपको वाकई में इस इकोनॉमी का सपना भी देखना है तो आपको प्राइवेट सेक्टर की बहुत ज्यादा फैसिलिटेट करना पड़ेगा। आपको प्राइवेट सेक्टर को फैसिलिटेट करना होगा टैक्सेशन के माध्यम से, और सबसे बड़ी बात, आपको टैक्सेशन ही नहीं, आपको वहां पे विंडो स्कीम्स लानी पड़ेगी कि वन विंडो क्लियरेंस स्कीम आए जहां पे वो अपना काम लगा सके, एंटरप्रेन्योरशिप बढ़ा सके। विंडो क्लियरेंस स्कीम होनी चाहिए, एक जगह जाओ सारा काम हो जाएगा तुम्हारा। आइए देखते हैं, आइए और देखते हैं। आपको तीसरी चीज करनी है और वो ये है, आपको प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा देना, टैक्सेशन कम करना होगा। सर मिडिल क्लास की भी सोचिए, मिडिल क्लास को आपको इंसेंटिवाइज करना पड़ेगा सर। अब वो आप कैसे भी करिए, आप टैक्सेशन के माध्यम से कर सकते हैं, पर आप जैसे ही करेंगे ये लोग और कमाना चाहेंगे, इंसेंटिव इनका बढ़ेगा, ये लोग आपका कैपिटल फॉर्मेशन में उतरेंगे, ये आपका चाहेंगे कि इकोनॉमी में हम स्पेंड करें, और आप तब अच्छा काम कर रहे होंगे, थर्टी ट्रिलियन इकोनॉमी का सपना देख रहे होंगे। सर इतना ही नहीं, आपको काम करना पड़ेगा अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड के लिए, डेमोग्राफिक डिविडेंड के लिए। और डेमोग्राफिक डिविडेंड कैसे आएगा आपका, जब आप स्किल इंपार्ट कर दोगे। स्किल इंपार्ट मत करिए, आप अकेडमिक और इंडस्ट्रियल का कॉरिडोर बना दीजिए, अपना अकेडमिक और इंडस्ट्रियल का एक कॉरिडोर बना दीजिए, आपका काम हो जाएगा, आपका काम हो जाएगा। बिना ये चीजों को किए सर, बिना इन चीजों को किए आप थर्टी ट्रिलियन क्या, आप पांच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का भी नहीं देख सकते सपना, जब तक आप इसको नहीं करेंगे। और आपका सेक्टर स्पेसिफिक डेवलपमेंट करना पड़ेगा, सारे सेक्टर्स को उठाना पड़ेगा, सेक्टर स्पेसिफिक डेवलपमेंट करना पड़ेगा, ओवरऑल डेवलपमेंट होगा तभी आप आगे बढ़ेंगे। आज आपके पास पावर है एग्रीकल्चरल लिंकेजेस बनाने के, आपका एग्रीकल्चरल लिंकेजेस आप बनाइए, मतलब आप अपने प्राइमरी को जोड़िए सेकेंडरी के साथ, जैसे कि आपका एग्रो इंडस्ट्री है, ये बहुत अच्छा चल रहा है और अच्छा चलेगा, सनराइज इंडस्ट्री है, आप इसको बढ़ावा दीजिए, तब शायद आप बेहतर कर पाएंगे। सर ये करिए तब जाकर आपको सपना आएगा, नहीं तो करना बड़ा मुश्किल है। और उतना उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी हैं जो शायद हम लोग इसमें समराइज किए हैं और अपने UPSC के लिए किए हैं।
ईज ऑफ डूइंग बिजनेस आपको अच्छा करना पड़ेगा, आपको ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अच्छा करना पड़ेगा। आपको अपना ज्यूरिसडिक्शन या जो आर्बिट्रेशन का प्रोसेस है वो अच्छा करना पड़ेगा ताकि लोग आपके यहाँ काम करने आए और आए कि चलिए इनकी मदद किया जाए। आपको माहौल ऐसा बनाना पड़ेगा कि भारत में एफडीआई और बढ़ पाए, एफडीआई और बढ़ पाए। हो गया, तीस ट्रिलियन डॉलर का सपना पूरा होता हुआ आपको दिखेगा अगले पचास साठ साल में तो दिख ही सकता है, पर आपको ये करना पड़ेगा। चलेगा? Is it fine with everyone? चलेगा? Is it fine? समझ में आता है? चलिए, तो आज के लिए शायद यही अंतिम टॉपिक भी है हमारा। आपको बता दें, अगर आपको जुड़ना है हमारे साथ तो टेलीग्राम ये है, इस पे पीडीएफ आपको अवेलेबल हो जाएगी, आप इसमें जुड़ जाइए, आपको पीडीएफ अवेलेबल हो जाएगी। और साथ ही में इसका हिंदी वाला जो वर्जन है वो भी आपको डल जाएगा। कल बहुत लोगों ने एक बात कही कि सर टाइम लग रहा है, स्वाभाविक सी बात है, टाइम बढ़ जाएगा, हिंदी भी पढ़ेंगे इंग्लिश भी पढ़ेंगे, तो हम आपको पीडीएफ हिंदी कन्वर्ट करके दे दे रहे हैं, या पीडीएफ रहेगी आप गूगल में हिंदी को हिंदी में डाल दीजिए, दोनों चीज आपको हमारे ग्रुप पे मिल जाएगी। आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं और आप अचीवर्स मंजिल और शिखर में पार्ट ले सकते हैं। अचीवर्स मेरा छब्बीस जुलाई से चालू हो रहा है, मंजिल मेरा आठ अगस्त से हो रहा है और शिखर मेरा सात अगस्त से हो चुका है, आज से हो जाएगा। ये लैंग्वेजेस का बस फर्क है जिस माध्यम में आप पढ़ाई करेंगे। और हमारा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी आपको मिल रहा है, आप सीएमसी कोड इस्तेमाल करके इसमें भी ले सकते हैं एडमिशन। ऑफलाइन रिकॉर्डेड क्लासेस आपको यहाँ पे मिलेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जुड़ने के लिए। Thank you so much, bye, take care, जय हिंद। और अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, खुश रहिएगा। निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। आपको बस निरंतर रहना, सफलता खुद आपके पास में आएगी। बाय, टेक केयर, जय Hind everyone, thank you so much, bye bye bye, take care, जय हिंद।